उसने मेरी माँ को मारा है, मैं उसे कभी माफ नहीं करूंगा, मैं उसे कभी माफ नहीं करूंगा। मैं अपनी माँ के खून के एक एक कतरे का हिसाब पूरा करूंगा, इसके लिए कुछ भी करना पड़े।
ये सब बातें करते हुए एक विशाल sher जंगल की ओर बढ़ रहा था, जिसके पैरों की धड़क इतनी तेज थी कि जंगल के जानवर खड़े खड़े सहमे जा रहे थे। अरे, मुझे ये कोई अनहोनी की आशंका क्यों लग रही है? ऐसा क्या हमारे जंगल में आ गया कि जंगल की जमीन भी धड़क रही है? चलो चलकर देखते हैं।
अरे तुम पागल तो नहीं हो गई? जो कुछ भी हो हमें जल्दी से जाकर छिपना चाहिए।
नहीं, हमें देखना होगा आखिर क्या है जो जंगल की जमीन में गड़गड़ाहट पैदा कर रही है। जंगल के जानवर उस आवाज की ओर बढ़ते हैं और वह विशाल sher अपने बदले की आग में जंगल में प्रवेश करता है। अरे ये तो वही है, ये कैसे? ये तो सारा खजाना लेकर भाग गया था ना?
हाँ, मैं भी यही देख रहा हूँ, ये यहाँ कैसे आया?
मुझे तो लगता है अब जंगल में कुछ बड़ा होने वाला है।
ईश्वर न करे ऐसा कुछ भी हो, वरना रिश्तों से विश्वास उठ जाएगा मेरा तो। कहाँ हो तुम? अब निकलो अपने पिंजरे से बाहर और आओ मुझसे मुकाबला करो।
ये सब बातें सुनते हुए बगदीरा भी वहां आ जाता है, लेकिन बगदीरा उसका इतना बड़ा शरीर देखकर वहीं रुक जाता है और हैरान भी बहुत होता है और मन ही मन बोलता है,
अरे ये सब क्या, इसको क्या हो गया? ये तो ऐसा नहीं था और इसे तो मैंने मार दिया था, फिर ये कैसे आ गया? मुझे पता है तुम क्या सोच रहे होंगे, तुम्हें तो लगता है मैं मर गया, लेकिन आज मुझे देखकर हैरान हो गए। तुम, तुम यहाँ कैसे, और ये इतना बड़ा शरीर तुम्हें कहाँ से मिला? अरे इसे छोड़ो और तुम बताओ कैसा लगा मुझे देखकर? तुमने सोचा मैं तो मर गया और बला टली और अब ये जंगल मेरा हो गया। ऐसा सोचना भी मत, मैंने अपनी मरती हुई माँ से वादा किया था कि मैं ये जंगल वापस पाकर ही रहूंगा और आज वो दिन आ गया है।
बगदीरा sher शेरा की ये बात सुनते ही वहां से फरार हो जाता है और अपनी गुफा में आकर कुछ सोचने लगता है।
अरे आज मेरा दिमाग क्यों काम नहीं कर रहा? क्या करूं मैं? अब कैसे लड़ूं मैं उससे? मुझे जाकर बाघ अंकल को ये बात बतानी होगी और उनसे पूछना होगा।
अब बगदीरा sher बाला बाघ के जंगल मिलने पहुंचता है और उसे जाकर सारी बात बताता है।
अरे घबराओ नहीं, जैसे तुमने पहले मारकर उसे भगाया था, अब फिर ऐसा ही करो, खुद ही चला जाएगा।
तब बात अलग थी बाघ अंकल, अब वो एक विशाल शरीर के साथ वापस आया है, उसका मुकाबला करना इतना आसान नहीं है। आसान तो कुछ भी नहीं होता है, आसान तब भी नहीं था जब तुमने उसे मारकर जंगल से भगाया था, तब तो तुम्हारी माँ भी जिंदा थी। तुम घबराओ नहीं, कुछ करते हैं।
उनकी ये सब बातें एक गाय खड़े हुए सुन रही थी। क्या इन दोनों ने मिलकर शेरा पर यह जुल्म किया था? लेकिन इन्होंने तो जंगल में बताया था कि शेरा शेरनी को मारकर रानी शेरनी का सारा खजाना लेकर भाग गया, और यहाँ तो ये दोनों अलग ही साजिश कर रहे हैं। अब वह गाय जंगल में वापस आती है और राजगद्दी पर खड़े होकर सभी जानवरों को उन दोनों की साजिश का बताती है। गाय की ये बातें सुनता हुआ शेरा भी वहां आ जाता है और अब वह सभी जानवरों को उन दोनों की चाल के बारे में बताता है।
तुम सभी जानवरों को उस सातिर दिमाग ने भरम में रखा कि मैं जंगल छोड़कर भाग गया और माँ का सारा खजाना भी ले गया, लेकिन सच तो कुछ और था।
शेरा बेटा, क्या सच है? तुम हमें बताओ, हम तुम्हारा साथ देंगे बेटा।
गाय माँ, मैं आपको क्या ही बताऊं, हम सभी अपने परिवार में बहुत खुश थे। मैं छोटा था तो माँ मुझसे ज़्यादा लाड प्यार करती थी और बगदीरा बड़ा हो गया था, इसीलिए माँ समझती थी कि बगदीरा तो समझदार हो गया और वो समझती थी कि शेरा अभी छोटा है, इसीलिए शेरा पर ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है।
शेरा बेटा, मैंने तुम्हें कल समझाया था ना कि तुम्हें नदी के पास नहीं जाना, और तुम फिर से चले गए वहीं।
माँ, वहाँ ऐसा क्या है? आप मुझे तो कभी मना नहीं करती वहाँ जाने से।
बेटा, तुम समझदार हो गए हो, मुझे तुम्हारी फिक्र करने की कोई जरूरत नहीं है अब।
माँ समझती थी बगदीरा समझदार है, समझ जाएगा, लेकिन बगदीरा ने उस बाला के साथ मिलकर ना जाने क्या प्लान किया और एक दिन माँ मुझे जंगल में घुमाने के लिए लेकर गई तो बगदीरा ने पीछे से आकर सबसे पहले माँ को मार दिया और फिर मुझे इतना मारा कि मैं अधमरा हो गया और मुझे सांस भी रुक रुक कर आने लगा और मैं मरने की कगार पर पड़ा था। बगदीरा को लगा कि मैं मर गया, तभी उसके पास बाला बाघ आया। अरे ये तो दोनों गए, अब ये जंगल तुम्हारा है, अब तुम्हें रोकने वाला कोई नहीं और हाँ कुछ बांटने वाला भी नहीं। हा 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 हा। दोस्त, ये तुमने बहुत अच्छा प्लान बताया मुझे, दोस्ती हो तो ऐसी। अरे अरे तुम ऐसा क्यों बोल रहे हो, दोस्ती तो दोस्त के काम आता है।
वो दोनों ऐसे बातें करके वहां से चले गए। इस, इसी बीच वहां से एक बूढ़ा शेर गुजर रहा था। जब उन्होंने मुझे इस हालत में देखा तो वो मुझे उठाकर अपने घर लेकर चले गए। वहां उन्होंने मेरा बहुत ख्याल रखा। उनके पास एक जादुई ताज था। कुछ दिन तो जब तक वो जिंदा थे वो जादुई ताज उनके पास ही था, लेकिन कुछ दिन बाद ही शेर अंकल का देहांत हो गया और वह जादुई ताज मुझे मिल गया। आज उसी ताज से शक्तियां लेकर मैं अपनी माँ का बदला पूरा करने वापस आया हूँ। अब ये बगदीरा जिंदा नहीं बचेगा। मैं उसे ऐसे मारूंगा जैसे उसने मेरी माँ को मारा है।
तुम इतनी जल्दबाजी ना करो बेटा, वो बाला बाघ बहुत ताकतवर है, वो कुछ भी कर सकता है। वह सभी ऐसी बातें कर ही रहे थे कि तभी बगदीरा बाला को लेकर वहां पहुंच जाता है और बाला बाघ के सिपाही तीर से शेरा पर हमला करते हैं। लेकिन अब की बार शेरा उन सबसे ज्यादा ताकतवर था और शेरा उन सभी पर पलटवार करता है और जादुई ताज की शक्तियों से उन पर हमला करता है, जिसमें वो सभी जलकर मारे जाते हैं। बगदीरा सबको मरता देखकर शेरा के सामने गिड़गिड़ाने लगता है।
मुझ, मुझे माफ कर दो शेरा, मुझे ये सब करने के लिए इस बाला ने ही उकसाया था, वरना मैं कुछ भी नहीं करना चाहता था। अच्छा, क्या तुम किसी के भी बहकावे में आकर माँ बाप को मार दोगे? ये तो बड़ा अच्छा ढोंग है, मौत को सामने देखकर। माँ की मौत की कोई माफी नहीं होती। मुझे उसका बदला पूरा करना है, क्योंकि मुझे भी अपने एहसानों का बदला चुकाना है। इसीलिए अब मैं तुम्हें माँ के पास ही भेजकर ये अपना एहसान चुकाऊंगा।
ये सब बोलकर शेरा बगदीरा पर हमला कर देता है और बगदीरा वहीं पर अपने दम तोड़ देता है। अब शेरा अपने असली रूप में आ जाता है और जंगल के जानवर उन दोनों खूनियों को मारकर बहुत खुश होते हैं और वह शेरा को अपने जंगल का राजा बना लेते हैं और सभी मिलकर जंगल में खुशी-खुशी रहने लगते हैं। तो गाइज, आपको स्टोरी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और अगर आपको ये कहानी पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें। Thank you.
अरे धानी भाई, तुम्हें पता है कल जंगल में क्या हुआ? नहीं भाई, मैं तो परसों से पिताजी के काम से हल्द्वानी जंगल गया हुआ था। आखिर क्या हो गया था कल? भाई, कल तो हम सभी बाल बाल बच गए। कल ना जाने किसने जंगल में धमाके किए और एक के बाद एक पूरे दिन धमाके होते रहे। वो तो हमने जंगल के जानवरों को सुरक्षित जगह पहुंचा दिया था, फिर भी कई सारे जानवर मारे गए और बहुत से जानवर घायल भी हो गए। क्या ये क्या बोल रहे हो तुम? ऐसा किसने किया? क्या कुछ पता नहीं लगा कि ये सब किसने किया? नहीं भाई, अभी तक तो कुछ पता नहीं लग सका, लेकिन हम सभी लगे हुए हैं कि जल्द से जल्द पता लगा सके ताकि दुश्मन और वार न कर सके।
भाई फिर तो जंगल का बहुत नुकसान हो गया होगा। हाँ भाई हुआ तो है, लेकिन फिर भी सब कुछ ठीक है, वरना कल तो कुछ भी हो सकता था। चलो फिर जल्दी करो, जल्दी से जंगल चलते हैं। नहीं भाई, जंगल में तो कोई भी नहीं है, सभी जानवर पहाड़ी पर सुरक्षित हैं और हम भी वहीं जा रहे हैं। इसीलिए बब्बर शेर महाराज ने मुझे भेजा है तुम्हें लाने के लिए, कहीं तुम जंगल में ना चले जाओ। लेकिन अब ऐसा क्यों, सब वहां क्यों है? क्योंकि भाई दुश्मनों ने हमारे जंगल पर कब्जा कर लिया है। क्या ये क्या बोल रहे हो तुम? हाँ भाई मैं सही बोल रहा हूँ। तुम क्या निकले जंगल से, उन्होंने तो जंगल में तहस नहस कर दिया।
वो दोनों ऐसी बातें करते हुए पहाड़ी पर पहुंचते हैं और धानी शेर अपने बाबा के पास जाता है।
बाबा ये सब क्या हो गया? मेरे एक दिन जाने के बाद सब कुछ तहस नहस हो गया। बेटा यहाँ भी हर वक्त खतरा मंडरा रहा है, कभी भी कुछ भी हो सकता है। तुम्हें जिस काम के लिए भेजा था वो काम हो गया? नहीं बाबा, कुछ भी नहीं हो पाया। सुंदरवन के राजा ने हमें सिपाही देने से इनकार कर दिया। वो बोल रहा था कि वो अपने सिपाहियों की जान खतरे में नहीं डालना चाहता। फिर अब क्या होगा? जंगल के जानवर भूखे मर रहे हैं, आसपास से कहीं से भी कोई मदद नहीं आ रही है और जालिम हमारे ऊपर सेना ताने खड़ा है। आप घबराए नहीं बाबा, हम कुछ करते हैं। चलो शिकारा, कुछ हल ढूंढते हैं।
धानी और शिकारा दोनों बहुत अच्छे दोस्त थे और ताकतवर भी। धानी एक बहुत समझदार शेर था, इसीलिए दुश्मन बस उसके जाने का इंतजार कर रहे थे और जिस दिन धानी जंगल से निकला उन्होंने तभी जंगल पर हमला कर दिया। धानी और शिकारा दुश्मन के खतरे से अनजान रात में खड़े हुए सोच रहे थे और आपस में बातें कर रहे थे। तभी दुश्मन जंगल पर हमला करने के लिए आ जाते हैं।
अरे धानी भाई, वो देखो दुश्मन इधर ही आ रहे हैं, हमें जल्द से कुछ करना होगा, ये कभी भी यहाँ धमाके कर सकते हैं।
धानी इतना तो कुछ सोचता दुश्मन वहां हमला कर देते हैं और कई सारे हमले एक साथ करते हैं।
भागो शिकारा, यहाँ से जल्दी करो, भागो यहाँ से।
धानी और शिकारा मुश्किल से अपनी जान बचाकर वहां से निकलते हैं। उन दुश्मनों के जाने के बाद धानी अकेला नदी के पास वापस आता है और अपने जंगल के बारे में सोचने लगता है। तभी उस नदी से एक रोशनी आनी शुरू होती है जो कि धानी को बहुत सी रूप देती है। धानी शेर ये सब देखकर बहुत खुश होता है और वह उस रोशनी का शुक्रिया करता है।
तुम घबराना नहीं, बस दुश्मन का डटकर सामना करना है, अब वो तुम्हारा कुछ भी नहीं बिगाड़ पाएगा।
अब धानी शेर शिकारा के पास आता है और शिकारा को सारी बात बताता है।
शिकारा भी ये सब सुनकर खुश होता है। अगली सुबह होती है और शिकारा और धानी दोनों अपने जंगल पहुंचते हैं और रास्ते में उन्हें जो कोई भी मिलता है वो उसे ही कुचलते जा रहे थे।
अब हम इन्हें नहीं छोड़ेंगे। इन्होंने अपने हित के लिए
बहुत से मासूमों की जान ली है।
अब इनका वक्त बहुत करीब आ गया है।
धानी को देखकर दुश्मन का सरदार कांचा शेर उनका रास्ता रोक लेता है और बोलता है,
तुम्हें अभी भी शर्म नहीं आई? आज फिर तुम मेरे इलाके में मरने के लिए चले आए। मैंने तुम्हें इससे पहले भी चेतावनी दी थी कि जंगल खाली कर दो, लेकिन तुमने मेरी बात नहीं मानी थी और उसका अंजाम तुमने देख ही लिया है और आज फिर तुम खुद मौत के मुंह में चले आए। अब तुम हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकते जालिम शेर। अब मेरे पास इतनी ताकत है कि मैं तुम सभी को कुचल सकता हूँ। अबे चल जा, आसपास के जंगल वासियों ने तो तेरी मदद नहीं की। तू कुत्ते की तरह भटक रहा था, कभी इसके पास और कभी उसके पास। अब तू अकेला मेरा क्या ही बिगाड़ लेगा।
कांचा शेर अपनी ताकत में चूर था और धानी शेर इसी का फायदा उठाकर अपने शरीर से काफी सारे शेर बाहर निकालता है और वह सभी मिलकर एक एक करके उन सभी जालिमों को मार डालते हैं और धानी कांचा को कैद कर लेता है और बोलता है,
जाओ शिकारा, सभी जंगल वासियों को ये खबर दो कि खतरा टल चुका है और सभी जंगल वापस आ जाओ।
शिकारा जल्दी से जाता है और सभी जानवरों को वहां बुलाकर लेकर आता है और जंगल के सभी जानवर जब कांचा को कैद देखते हैं और उसके सभी सिपाहियों को मरा हुआ देखते हैं तो बहुत खुश होते हैं और उन्हें अब धानी पर और भी ज़्यादा फक्र होने लगा था। babbar sher अपने बेटे का ये सब साहस देखकर बहुत खुश होता है और अब babbar sher अपने बेटे को ही जंगल की राजगद्दी सौंप देता है और अब जंगल फिर से खुशहाल हो जाता है और धानी शेर हमेशा के लिए एक शक्तिशाली शेर बन जाता है। तो गाइज, आपको ये स्टोरी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और अगर आपको ये कहानी पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें। Thank you.
मेरे बेटे एक दिन वापस जरूर आएंगे, वो एक दिन जरूर आएंगे और इन जालिमों से अपना बदला जरूर पूरा करेंगे। वो एक दिन जरूर आएंगे।
शेर महाराज, आप ठीक तो है ना? आपके बेटे अब इस दुनिया में नहीं रहे, आप समझते क्यों नहीं?
नहीं गाय बहन, मेरा दिल कहता है वो एक दिन जरूर आएंगे और वो दिन उन जालिमों की जिंदगी का आखिरी दिन होगा।
शेर महाराज, आप तो ऐसे पागल हो जाएँगे, वो तो मर चुके हैं। आपको ये बात कब समझ आएगी? अब इस जंगल में उस बाला का राज है। अब तो जंगल में कोई पंछी भी पर नहीं मार सकता है और उस बाला की निगरानी इतनी ज़्यादा है कि जंगल के हर एक कोने पर उसके सिपाही तैनात हैं। फिर वो कहाँ से आ जाएँगे? और वो तो वैसे भी मर चुके हैं।
जब मेरे बेटे आएँगे तो किसी को कानो कान भी खबर नहीं होगी। वो ज़रूर आएँगे, एक दिन वो ज़रूर आएँगे।
गाय बद्री शेर की इन बेतुकी बातों से परेशान होकर वहाँ से चली जाती है।
मेरे बेटे ज़रूर आएँगे, वो एक दिन आकर अपनी मौत का बदला अवश्य पूरा करेंगे। उस दिन पूरे जंगल में जश्न का माहौल होगा।
आखिर कौन थे बद्री शेर के बेटे और उनके साथ ऐसा क्या हुआ कि उन्हें मार दिया गया? चलिए जानते हैं। आज से कई वर्षों पहले बद्री शेर धानी जंगल का राजा हुआ करता था। धानी जंगल की एक अपनी ही कहानी थी। हर कोई आग बढ़ाना चाहता था और इसी कारण जंगल में बहुत ज़्यादा झगड़े हुआ करते थे। उसी जंगल में बाला बाघ भी रहा करता था। वो बहुत ताकतवर जानवर था, लेकिन जितनी उसके पास ताकत थी उतना ही वह दुष्ट भी था। उसने अपनी एक मानव बाघों की सेना बना रखी थी जो कि दिन भर उसके लिए काम करते थे और बाला बाघ मज़े से अपनी सेहत बनाता था। लेकिन बद्री शेर ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। वह दिन भर जंगल की देखभाल करता और साथ में अपनी पत्नी सुधा की भी। सुधा जल्द ही माँ बनने वाली थी, इसीलिए अब बद्री शेर और कुछ ज़्यादा ही उसकी फिक्र किया करता था। दिन बीतते हैं और एक दिन शेरनी दो नन्हे बेटों को जन्म देती है। बद्री शेर अपने बेटों को देखकर बहुत खुश होता है। उसकी खुशी के ठिकाने नहीं थे और वह इस खुशी के मौके पर जंगल के अन्य जानवरों को दावत पर बुलाता है। सभी जानवर दावत का खूब आनंद लेते हैं और एक एक करके वहाँ से वापस चले जाते हैं। लेकिन बाला बाघ जब बद्री के बेटों को देखता है तो उसके मन में नफरत पनप जाती है और वह सोचता है,
मुझे कुछ करना होगा, वरना इसके मरने के बाद इसके बेटे इस जंगल की राजगद्दी को संभालेंगे। फिर मेरे पास क्या ही बचेगा। मेरा सपना तो सपना ही रह जाएगा। मुझे कुछ करना होगा। क्या करूं मैं? सोचो बाला, कुछ सोचो। हाँ, ये सही रहेगा।
ऐसा सोचकर बाला बाघ बिना किसी से कुछ बोले वहां से चल देता है और सीधा अपनी गुफा में वापस आता है और आकर बोलता है,
सुनो सभी, हमें जल्द ही कुछ करना होगा। बगदीरा शेर के यहाँ दो बेटों का जन्म हुआ है। अब हमारा दूर दूर तक इस राजगद्दी के लिए कोई चांस नहीं बचा, इसीलिए मैंने एक प्लान बनाया है।
अब बाला अपने सभी सिपाहियों को वो प्लान समझाता है और अगली सुबह होने से पहले पहले बद्री शेर के दोनों बेटे ना जाने कहाँ गायब हो जाते हैं। बद्री शेर जब सुबह सुबह उठता है तो वह अपने बेटों को गुफा में ना पाकर बहुत परेशान हो जाता है और शेरनी बोलती है, शेर महाराज, भोला और सोनू आखिर कहाँ जा सकते हैं? वो तो अभी इतने छोटे हैं, उन्हें तो इतनी समझ भी नहीं है।
मैं भी यही सोच रहा हूँ शेरनी, और मेरा मन परेशान भी है कि कहीं उन्हें कोई उठाकर तो नहीं ले गया।
शुभ शुभ बोलिए महाराज, ऐसा कौन करेगा भला? हमारे बच्चों से किसी को क्या दुश्मनी होगी? वो दोनों ऐसे बातें कर ही रहे थे कि तभी बाला बाघ कुछ खिलौने लेकर बद्री के पास आता है।
अरे तुम दोनों इतने परेशान क्यों हो? मुझे तो तुम्हारे बेटों को देखकर इतनी खुशी हुई कि मेरा मन चाह रहा है मैं तुम्हारे पास ही ठहर जाऊं और उन्हें खूब खिलाऊं। इसीलिए देखो मैं उनके लिए कुछ खिलौने भी लेकर आया हूँ। अब बाला भाई, हमारे बच्चे ना जाने कहाँ चले गए, अभी हमें उन्हें ढूंढना होगा।
अब बाला और बद्री दोनों उन्हें ढूंढने के लिए जंगल में निकलते हैं और उन दोनों बच्चों को जंगल में तलाश करने लगते हैं, लेकिन शाम हो जाती है और उन्हें बच्चों का कुछ भी पता नहीं चल पाता है। शाम होने पर जब बद्री और बाला वापस आते हैं तो शेरनी भी वहां से गायब थी। आधी रात हो चली थी, लेकिन अब तक उन तीनों में से कोई भी वापस नहीं लौटा था।
अब शेरनी कहाँ चली गई? ये सब क्या हो रहा है मेरे साथ? मैं क्या करूं?
कई दिन ऐसे ही बीत जाते हैं, लेकिन उनमें से कोई भी वापस नहीं लौटता है और शेर उन्हें ढूंढने के लिए आसपास के जंगल भी छान मारता है, पर उसे कोई भी फायदा नहीं मिल पाता है। अब शेर बहुत परेशान था। एक दिन बाला बाघ अपने सिपाहियों के साथ बद्री शेर की गुफा पर पहुंचता है। बद्री शेर बहुत टूट चुका था और बीमार भी काफी था। इसी मौके का फायदा उठाकर बाला बाघ बद्री को बहुत मरवाता है और उसे अधमरा कर देता है।
अरे बाला, तुम ये तुम ये सब क्या कर रहे हो? मुझे छोड़ दो। अब इस जंगल पर मैं राज करूंगा, मैं। देखा मेरा कमाल, अब तुम हमेशा ऐसे ही भटकते रहना।
बाला बाघ बद्री से ये सब बोलकर जंगल में ऐलान करता है,
सुनो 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 जंगल वासियों, आज से ये जंगल मेरा है और इस जंगल में मेरी हुकूमत चलेगी। अगर किसी को कोई दिक्कत है वो मुझसे आकर मिल सकता है। मेरे इस फैसले से किसी को ऐतराज़ नहीं होना चाहिए, वरना उसके लिए कुछ भी अच्छा नहीं होगा।
बाला की बात सुनकर सभी जानवर टेंशन में आ जाते हैं और वह ना चाहते हुए भी उसके हुक्म को खुशी खुशी स्वीकार करते हैं। एक गाय ये पैगाम सुनाने बद्री sher के पास आती है और बद्री sher को खून से लथपथ देखकर बहुत परेशान हो जाती है। महाराज, ये सब क्या हो गया? किसने किया ये सब?
उस बाला ने मुझे कहीं का नहीं छोड़ा। उसने मेरे बेटों को भी मार दिया और मेरी पत्नी को भी। लेकिन आज नहीं तो कल मेरे बेटे ज़रूर आएंगे और इससे बदला ज़रूर पूरा होगा।
ऐसे ही सालों बीत गए और बद्री sher का यकीन और भी पुख्ता होने लगा।
मेरे बेटे ज़रूर आएंगे, मेरे बेटे ज़रूर आएंगे।
अब तो बद्री sher चल भी नहीं पाता था। उधर बाला जंगल पर अपनी हुकूमत कर रहा था और बहुत खुश भी था। लेकिन बाला बाघ हर रात छुपते छुपाते एक कुएं में पानी के नीचे ना जाने क्या करता था। जंगल के बहुत से जानवर ये सब जानते थे, लेकिन आज तक किसी की हिम्मत नहीं हो पाई थी। लेकिन आज जब वह अपनी गुफा से रात के अंधेरे में निकलता है तो एक गाय उसे देख लेती है। अरे, ये कहाँ जा रहा है? ये हर रोज नदी की ओर क्या करने जाता है? मुझे पता करना होगा। और अब गाय उसके पीछे पीछे निकल जाती है। बाला बाघ कुछ देर पानी में रहने के बाद वापस आता है और वहां से चला जाता है। ये तो पानी के अंदर गया था, ऐसा क्या है इस पानी में? चलो मैं भी चलकर देखती हूँ। अब गाय भी उस पानी के अंदर जाती है और वहां जाकर उसे जो मिलता है उसे देखकर गाय के होश उड़ जाते हैं। बाला बाघ ने नदी के पानी के अंदर एक गुफा बना रखी थी, जिसके अंदर उसने बद्री sher के बेटों और उसकी पत्नी को कैद किया हुआ था। गाय जल्दी से उन्हें पानी से बाहर निकालती है और बोलती है, शेरनी, ये सब क्या था? अभी कुछ मत पूछो बहन, हमें अभी बद्री sher से मिलना है। अब गाय अपने बेटों को लेकर बद्री sher के पास पहुंचती है। बद्री sher जब उन्हें देखता है तो खुश होता है।
मुझे पता था एक दिन तुम ज़रूर आओगे और शायद मैं इतने दिनों से इसीलिए जिंदा था। तुम कहाँ चले गए थे और मेरे बेटे कितने बड़े हो गए।
अब शेरनी बद्री sher को सारी बात बताती है।
उस दिन जब हमारे बेटे गायब हुए थे तो उस बाला ने ही हमारे बेटों को चुराया था और वो हमारे सामने इतना मासूम बन रहा था। और जब तुम वहां से चले गए, उसने अपने सिपाहियों को भेजकर मुझे भी उठवा लिया था। उस दिन से उसने एक एक करके मुझसे जंगल के सारे राज पूछ लिए, लेकिन आज तक जिसके लिए उसने हमें जिंदा रखा वो था महामुकुट। वो हर रोज हमसे उसका पता पूछता था, लेकिन मैंने आज तक उसे कोई सुराग नहीं बताया, वरना वो तो हमें कब का मार चुका होता।
क्या उसकी इतनी हिम्मत?
पिताजी, आप परेशान ना हो, उससे एक एक जुल्म का बदला लिया जाएगा। सुबह होती है और शेरनी और उसके बेटे अपने पिता को लेकर बाला की गुफा पर पहुंचते हैं।
और तुम तुम यहाँ कैसे? रात तक तो तुम सही सलामत थे, फिर तुम मेरे सामने कैसे? इतने परेशान ना हो जालिम बाग, अब तुम्हारा वक्त आ चुका है।
ये सब बोलकर वो दोनों भाई बाला पर हमला कर देते हैं। वो दोनों भाई बहुत ताकतवर थे और उसे खींचते हुए जंगल में लेकर आते हैं और उसे बहुत बेरहमी से मारते हैं।
हमारे साथ भी इसने यही सब किया था और आज इसे ये सब मिलना ही था। हम ना कर पाते तो ये सब कोई और करता।
ये सब देखकर जंगल के जानवरों की भीड़ वहां इकट्ठी होती है और उस जालिम के मरने पर सब बहुत खुश होते हैं और जंगल में एक जश्न का माहौल होता है। अब बद्री शेर उन्हें लेकर अपनी गुफा में वापस आता है और अपने बेटों को राज मुकुट सौंपता है, जिसके लिए बाला बाघ ने उन्हें आज तक जिंदा रखा था। और अब जंगल की राज गद्दी भी बद्री शेर के बेटों को ही मिल जाती है। अब जंगल फिर से खुशहाल हो जाता है और सभी खुशी-खुशी रहने लगते हैं। तो गाइस, आपको ये कहानी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और अगर आपको यह स्टोरी पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें। Thank you.